Hello everyone and welcome to onlyias। Date है आज की 29 August 2021 और स्वागत है आपका the Sunday editorial में, जहां पर हम डिस्कस करते हैं खूब सारा साइंस। अगर आपको इस प्रेजेंटेशन की PDF चाहिए तो आप हमारे TELEGRAM Channel onlyias nothing else को ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट सोशियोलॉजी है या PSIR है तो आप इन टेलीग्राम चैनल्स को भी ज्वाइन कर सकते हो। इन तीनों ही चैनल्स पर आपको आपके यूपीएससी और स्टेट पीसीएस से रिलेटेड बहुत सारे रिक्विजिट मटेरियल्स मिल जाएंगे। आप उनको आराम से डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। अभी हाल फिलहाल में हमने उड़ान मैगजीन को भी वहाँ पर अपडेट कर दिया है, जो कि अपने आप में quick and comprehensive revision series है, आपके प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिलहाल भागते हैं आज के न्यूज़पेपर की तरफ। आर्टिकल्स में ये, ये और ये आर्टिकल कुछ खास नहीं है, बट ये एक आर्टिकल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको ही मैंने आज बेस बनाया है अपने कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन का। इस आर्टिकल में इतनी इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन अगर हम लोग ये देखें कि 2020 से लेके इधर 2021 तक का ये एक ऐसा पीरियड है जहां पर Tuberculosis से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स आए हैं। नई पॉलिसी आ गई कुछ, इवन बहुत सारे प्रोग्राम्स इनिशिएट किए गए इस पीरियड में। सबसे मेजर इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसा कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन रहा है वैसा ही सिमिलर सिचुएशन टीबी का भी है, Tuberculosis का भी है। लेकिन उस तरीके से, जैसे कि आपको पता होगा कि जब हम लोग कोविड नाइन्टीन की बात करते हैं तो फटाफट से 18 महीने के अंदर हमने बहुत सारे वैक्सीन्स डेवलप कर दिए, अलग-अलग कंट्रीज़ में सारे वैक्सीन्स बन गए। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं टीबी की, Tuberculosis की, तो अभी फ़िलहाल एक ही वैक्सीन बना है पिछले 100 सालों में, जिसका नाम है BCG, bacillus Calmette Guerin, और इसको बनाया गया था 1921 में। अब 2021 में आके इसका 100 साल पूरा हुआ है। अब आप इसको खुद ही समझो कि जहां 18 महीने में हम 17 वैक्सीन्स बना ले रहे हैं, वहीं 100 साल में एक वैक्सीन बन रही है, तो ये तो थोड़ा सा डिस्पैरिटी है ना इस चीज़ में। इसीलिए ये थोड़ा और डिस्कशन का मुद्दा बन रहा है। और अगर आप सीरियसनेस की बात करोगे कि कौन किस में ज़्यादा लोग मर रहे हैं, तो ऐसा आप देखोगे कि डेथ का जो नंबर है वो टीबी में कोरोना वायरस के कंपैरिजन में बहुत कम नहीं है। अगर मान लो 1.7 मिलियन लोग कोरोना वायरस से अगर मरते हैं तो उसी के साथ साथ 1.4 मिलियन लोग टीबी से भी मरते हैं, तो बहुत डिफरेंस नहीं है। लेकिन जिस हिसाब से प्रिपरेटरी फेज हमने कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में देखा और Tuberculosis के रेस्पेक्ट में देखा, वो दोनों बहुत डिफरेंट है। उसके पीछे आपको रीज़न भी मिलेगा। अगर मैं आपसे ये बोलता हूँ कि टीबी का ये जो वैक्सीन है BCG, इसमें ऐसा बोला जा रहा है कि ये जोग्राफिकली अलग-अलग है, मतलब कि इक्वेटर वाले रीजन पर ये बिल्कुल भी इफेक्टिव नहीं है, और ऊपर के कंट्रीज़ जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, ऊपर वाले जो कंट्रीज़ हैं, ठंडे प्रदेश हैं, वहाँ पर ये वैक्सीन अच्छी से कारगर है। ये भी एक रीज़न है एक्चुअल में कि जो इक्वेटर वाली कंट्रीज़ आप देखोगे मोस्टली developing countries है, अपने डेवलपिंग फेज में है, ये ऑलरेडी डेवलप्ड हैं, इनको मतलब नहीं है कि इनके, इनके यहाँ पर टीबी के इतने सिम्टम्स नहीं आ रहे, इतने लोग की डेथ नहीं हो रही, तो इसीलिए इसको उतने ज़ोर शोर से नहीं लिया गया। अभी हमारे कंट्री में टीबी के बहुत ज़्यादा केसेस हैं, अप्रॉक्सीमेटली 27% ऑफ the total world टीबी केसेस ये हमारे यहाँ से आते हैं। तो आप समझो कि ये अपने आप में बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन है, बहुत ग्रिम सिचुएशन है हम सबके सामने, जहाँ पर हमें ऐसी भयानक बीमारी से भी लड़ना है। तो आज के इस डिस्कशन में हम लोग टीबी के बारे में वो हर इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश करेंगे जो कि हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकती है। Tuberculosis एक्चुअल में एक बैक्टीरिया से होता है। बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis. ये माइकोबैक्टीरियासी फैमिली से बिलोंग करता है। ऐसे बहुत सारे हैं और बहुत सारी बीमारियां फैलाते हैं, जैसे कि ये टीबी है, लेप्रसी है, ये सारे माइकोबैक्टीरिया के द्वारा ही होते हैं। अब दिक्कत ये है कि ये हवा के थ्रू भी फैल सकते हैं, मतलब कि ये इन्वायरमेंट में अथाह नंबर में है, तो ये कभी भी किसी को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं। अब चूंकि ये हवा के ज़रिए हमारे तक पहुंच रहे हैं तो सबसे ज़्यादा प्रोबेबल चांसेस क्या हैं, किस पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट होगा? हमारे लंग्स पर होगा। जब भी लंग्स पर टीबी का प्रकोप आता है, इसको हम लोग बोलते हैं पल्मोनरी टीबी। पल्मोनरी वर्ड जो है वो लंग्स से रिलेटेड है, और साथ ही साथ अगर दूसरे ऑर्गन्स को भी ये अफेक्ट करता है, कैसे करता है वो भी हम समझेंगे, उसको हम लोग एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी बोलते हैं। अगर हम इनके स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये कुछ ऐसे रॉड शेप्ड होते हैं। इनका जो आउटर कवर होता है वो थोड़ा सा हार्डी होता है और वैक्सी टाइप का होता है। ये जो रॉड शेप्ड टीबी के बैक्टीरियाज हैं, माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis, अगर समझ लो ये 10 नंबर में भी अगर हमने इनको इनहेल कर लिया तो ये सक्षम है हमें टीबी जैसे डिसीज देने में। बड़ी बात यह है कि एक्चुअल में ये एरोबिक नेचर के होते हैं। एरोबिक नेचर का मतलब ये है कि इनको ऑक्सीजन चाहिए सर्वाइवल के लिए अपने। अब जब इनको ऑक्सीजन चाहिए तो आप ये समझ लो कि सबसे फेवरेबल जगह कौन सी है इनके लिए, लंग्स ही होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो ये फिर धीरे धीरे करके ये बढ़ते हैं, उसका पूरा प्रोसेस है एक्चुअल में, हम समझेंगे। लेकिन यहाँ पर एक कंफ्यूजन आपके दिमाग में ऐसा हो सकता है कि ये एक बैक्टीरिया है, साथ ही साथ अगर हम लोग कोरोना वायरस, बहुत सारे आर्टिकल्स हमने डिस्कस किए हैं इससे, वो एक वायरस है। तो बैक्टीरिया और वायरस में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, एक बार उसको पहले क्लियर कर लेते हैं। देखो ये चीज़ तो बिल्कुल तय है कि वायरस जो होते हैं वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं होते हैं, उनको कोई होस्ट चाहिए जिसके ऊपर वो टिक के अपने आप को स्प्रेड कर सकें, अपने आप को फैला सकें, अपने आप को मल्टीप्लाई कर सकें। बैक्टीरिया अपने आप में लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है। लिविंग ऑर्गेनिज्म के होने के साथ साथ ये एक प्रकार का सिंगल सेल स्ट्रक्चर है जो कि एनर्जी खुद में जनरेट कर लेता है, अपना खुद खाना बनाता है, रिप्रोड्यूस करता है और फिजन के द्वारा रिप्रोड्यूस करते के साथ साथ मूव भी कर सकता है। मतलब कि बैक्टीरिया बहुत सारे प्लेसेस में हो सकते हैं, हमारे इन्वायरमेंट में, सॉइल में हो सकते हैं, वाटर में हो सकते हैं, या फिर हमारी ह्यूमन बॉडी, प्लांट्स कहीं पर भी हो सकते हैं, वो कहीं पर भी सर्वाइव कर जाते हैं। लेकिन जो वायरस होते हैं उनको एक होस्ट बॉडी चाहिए होता है। वो एक्चुअल में क्या होता है कि जो होस्ट बॉडी होता है उसके सेल्स के बायोकेमिकल एक्टिविटीज़ को ये लोग हाईजैक कर लेते हैं और हाईजैक करने के साथ साथ फिर उनसे एनर्जी डिराइव करते हैं और फिर उन्हीं के ऊपर रहते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं।
वायरसेस जो होते हैं वो सब माइक्रोस्कोपिक लेवल के होते हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं। लेकिन बैक्टीरिया की बात करें तो वायरसेस के कंपैरिजन में तो ये जायंट हो जाएंगे, काफ़ी बड़े हो जाएंगे, इनको हम इजीली देख सकते हैं। वायरल इन्फेक्शन जो होता है ना वो सिस्टमेटिक होता है कि जैसा मैंने बताया कि होस्ट सेल पर पहले वो इन्फेक्ट करेगा, फिर हज़ारों की तादाद में अपने आप को मल्टीप्लाई करेगा और फिर दूसरे दूसरे सेल्स को भी इन्फेक्ट कर देगा। बैक्टीरियल इन्फेक्शन क्या होता है कि चूंकि वो एक छोटे से एरिया में भी अपने आप को खुशी से रख सकते हैं, उनको उतना ज़्यादा मल्टीप्लाई होने की ज़रूरत नहीं होती है, लोकलाइज्ड इन्फेक्शन होती है बैक्टीरिया से। ये जो बैक्टीरिया के द्वारा इन्फेक्शन होता है ये टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जिसको हम लोग इंडोटॉक्सिन बोलते हैं, और यही इन्फेक्शन का कॉज होता है। वायरस के एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करेंगे तो ये influenza, measles, polio, AIDS, Covid nineteen जैसे डिसीजेज होंगे। साथ ही साथ बैक्टीरियल डिसीज़ की अगर हम बात करेंगे तो इसमें pneumonia, tuberculosis, tetanus, food poisoning. अब आप इन सबसे रिलेट कर पा रहे होगे। टिटनेस हमें पता है कैसे होता है, लोहे का कोई भी अगर हम मूर्छा या फिर जंग लगा हुआ लोहा अगर हम टच करते हैं तो उन सरफेस पर ये बैक्टीरिया पनपता है, वहाँ से हमें इन्फेक्ट करता है। फूड पॉइजनिंग के बहुत सारे केसेस आते हैं जो कि खाना के ऊपर या फिर फूड के ऊपर रहता होगा जिसको हम लोग कंज्यूम कर लेते हैं। तो बैक्टीरिया हमेशा अपने आप में लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बड़ा है, किसी भी जगह पर रह सकता है, सर्वाइव कर सकता है। वायरस लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं होते, इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अभी टीबी के बारे में अगर हम लोग देखें ट्रांसमिशन कैसे होता है, तो हमने बताया जिस हिसाब से कोरोना वायरस को हम लोग देख रहे थे, कफ, स्नीज, अगर हमने कहीं पर स्पिट कर दिया तो इन सब चीज़ों से person to person through air transmit हो सकता है। सिम्टम्स के नाम पर आपको बहुत बार सिम्टम आते हैं और बहुत बार नहीं आते हैं। मतलब कि क्या होता है कि मान लीजिए कि अगर आपको माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis आपको इन्फेक्ट करता है, लेकिन ये अगर अपने लेटेंट इन्फेक्शन स्टेज में है, बहुत बार लेटेंट इन्फेक्शन स्टेज में इसलिए भी होता है क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम इनके अगेंस्ट लड़ना स्टार्ट कर देता है। तो क्या होता है, जैसे ही हमारे बॉडी सेल्स में ये ऐसे टीबी सेल्स आते हैं तो इनको जो हमारे यहाँ का मैक्रोफेज होता है ना, मैक्रोफेज एक्चुअल में रिस्पॉन्सिबल है इम्यून सिस्टम के लिए, वो इन लोगों को खा जाता है। खा जाता है तो यहाँ पर एक ऐसा वॉइड क्रिएट हो जाता है, फैगोसोम। और साथ ही साथ क्या होता है कि एक्चुअल में क्या होता है ना कि जब ये मैक्रोफेज स्ट्रक्चर में जब आता है तो इसमें लाइसोसोम होते हैं। लाइसोसोम आपको पता होगा कि ये वाइट ब्लड सेल्स के पार्ट होते हैं और ये एक्चुअल में इनको मारने का काम करते हैं। ये एक प्रकार के ऐसे प्रोटीन को रिलीज करते हैं जिससे कि ये ऐसे अनवांटेड बैक्टीरिया या फिर डिसीज जो हमारे अंदर आए हैं उनको हम लोग खत्म कर दें।
या फिर मार डालते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं। लेकिन क्या होता है कि ये जो माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis है बहुत चालाक है, ये बीच में एक ऐसा स्ट्रक्चर डेवलप कर देता है जिससे कि ये प्रोटीन इन तक पहुंच ही नहीं पाता और ये बहुत टाइम तक सर्वाइव करते हैं। तो मे बी ऐसा हो सकता है कि एक बार आपको टीबी हुआ और वो लेटेंट इन्फेक्शन स्टेज में 10 साल 20 साल तक रहा, उसके बाद अचानक से समझ लो आपके साथ कोई प्रॉब्लम आई होगी, जिसको हम लोग बोलते हैं कि आप डिबिलिटेट हो गए होगे। डिबिलिटेट बहुत सारे कारणों से आप हो सकते हो। हो सकता है आप तंबाकू का सेवन बढ़ा दिए हो, आपकी बॉडी वीक हो गई हो, आपको एड्स हो गया हो, आप बुढ़े हो रहे हो, ओल्ड एज की तरफ जा रहे हो। तो इन सब जगहों पर जहां पर हमारा इम्यून सिस्टम थोड़ा भी वीक पड़ा तो ये एकदम से जाग जाते हैं, कहते हैं अब तो तबाही मचा के रहेंगे हम, और फिर ये एक्टिव इन्फेक्शन करते हैं। एक्टिव इन्फेक्शन के अंदर में ये स्प्रेड करेंगे और स्प्रेड करते करते ये पूरे के पूरे केवल और केवल इस मैक्रोफेज वाले सेल्स में ना होके ये बाकी के भी लंग्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। इनको तो ऑक्सीजन चाहिए, जहाँ पर ऑक्सीजन मिलेगा खूब बढ़िया से स्प्रेड करेंगे। और चूंकि हमारा इम्यून सिस्टम वीक है तो उस टाइम पर हम कुछ कर भी नहीं सकते, हमारा इम्यून सिस्टम इनके लिए कुछ नहीं कर सकता। तो एक तो ये रीजन हुआ जब ये लंग्स के अंदर ही रह सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी ये यहाँ पर भी नहीं रुकते हैं, ये और आगे बढ़ जाते हैं। जब ये और आगे बढ़ते हैं, जिसको हम लोग एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी बोल रहे थे या फिर जिसको हम लोग सिस्टमेटिक मिलियरी टीबी भी बोलते हैं। अब अगर ये स्प्रेड होते होते किडनी पे पहुंच गए तो ये हमें स्टेराइल पायरिया देते हैं। अगर ये ब्रेन में पहुंच गए तो मेनिंजाइटिस हो जाता है। अगर ये लिम्बल वर्टेब्राई पे पहुंच गया तो पॉट डिसीज होता है। एड्रीनल ग्लैंड में पहुंच गया तो एडिसन्स डिसीज होगा। लीवर में गए तो हेपेटाइटिस हो जाएगा। सर्वाइकल लिम्फ नोड्स में गए तो लिम्फेडेनिटिस हो जाएगा गले में हमारे। तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं टीबी के, मतलब कोई एक सिचुएशन, मतलब ऐसा नहीं है कि हम सीमित रखें इनको। अगर अपने डॉर्मेंट फेज में है, लेटेंट फॉर्म में है, तब तो कोई टेंशन नहीं है, वो पड़े हैं, शायद ही इसका सिम्टम आपको दिखे भी और शायद ही आपके बॉडी में कभी ये हार्मफुल हो। लेकिन अगर ये अपने एक्टिव फॉर्म में आ गए फिर तो ये बहुत बुरे तरीके से होता है। लेकिन खुशी की बात ये है कि बैक्टीरिया जो होता है ना, उसका एंटी ड्रग होता है एक्चुअल में। तो बहुत सारे हम लोग दवाएं लेके ऐसे बैक्टीरियाज को हम लोग ख़त्म कर सकते हैं। उनका पूरा कोर्स चलता है छः महीने का, नौ महीने का, बिल्कुल रिलीजियसली हमें उसको फॉलो करना होता है कि एक भी डोज उसका स्किप नहीं होना चाहिए। अगर हम उन डोजेस को, उन पूरे कोर्स को कंप्लीट करते हैं तो हम Tuberculosis को ट्रीट कर सकते हैं। यहाँ पर Tuberculosis अगर मान लो ये इन्फेक्शन इस स्टेज पर हो या फिर अपने बिगिनर स्टेज पर हो तो हमें पता कैसे चलेगा? इसके लिए टेस्ट होता है। टेस्ट पहला जो है वो होता है पीपीडी, प्यूरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव, जिसको हम लोग मेंटॉक्स टेस्ट भी बोलते हैं, ट्यूबरक्यूलिन टेस्ट भी बोलते हैं और टीबी टेस्ट नॉर्मल लैंग्वेज में भी बोलते हैं।
इसमें क्या होता है कि एक सिरिंज में हम लोग ट्यूबरकुलिन लेते हैं। ट्यूबरकुलिन जो है वो टीबी का ही एक कंपोनेंट है और इसको हम लोग अपने बॉडी के इम्यून रिएक्शन के साथ 48 टू 72 आवर्स तक हम लोग देखते हैं कि हमारा बॉडी कैसे रिएक्ट कर रहा है। मतलब हमने क्या किया कि हमने बैक्टीरिया का ही वीक फेज हमने इंजेक्ट कर दिया अपने बॉडी में, और यहाँ पर अगर हम लोग देखते हैं कि बहुत बड़ा एरिया ऐसा रेड हो गया तो हमें समझ में आ जाता है कि ठीक है, ये टेस्ट पॉजिटिव है। और लार्ज एरिया ऑफ इंड्यूरेशन का ये मतलब है कि हमारा इम्यून सिस्टम वर्क कर रहा है, मतलब उसको याद है कि Tuberculosis पे ऐसे रिएक्ट करना है। मतलब ये हो सकता है कि आपको Tuberculosis वाला बैक्टीरिया आपके अंदर शरीर के ऑलरेडी हो, लेकिन ये कोई ऐसा बहुत स्पेसिफिक टेस्ट नहीं है जो कि आपको ये बताए या फिर आपको ये डर लगने लगे कि अरे हमें टीबी हो गया है। नहीं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये, ये बात की पुष्टि नहीं कर पाता कि अभी ये जो टीबी का बैक्टीरिया आपके शरीर के अंदर है वो लेटेंट फेज में है या एक्टिव फेज में है, उसका कितना प्रकोप आपके शरीर पर है। तो इसीलिए कोई सम-, समझ भी नहीं आता। इसके लिए कुछ और एडवांस टेस्ट हमें करने पड़ते हैं जिसका नाम है इग्रा, इंटरफेरॉन गामा रिलीज एसे। इसमें क्या होता है कि हम लोग ब्लड सैंपल्स को कलेक्ट करते हैं और हम लोग इसमें स्पेसिफिक टीबी के ये जो बैक्टीरियाज हैं इनको खोजने की काम करते हैं। फिर हमें पता चलता है, मान लो इन दोनों में से अगर कोई भी टेस्ट पॉजिटिव आता है तो डॉक्टर्स यूजली सजेस्ट करते हैं कि भाई एक चेस्ट एक्सरे करा लेते हैं, क्योंकि क्या होता है कि ये लोग ना हमेशा नोड्स बना लेते हैं। अगर अपने मान लो एक्टिव स्टेज में होंगे तो ये नोड्स बनाएंगे। नोड्स जब भी होता है तो इनके ऊपर एक समझ लो कवच जैसा बन जाता है। जैसे मैंने बताया ना कि ये जो हार्डी नेचर के होते हैं, वैक्सी हार्डी नेचर का होता है, तो इसीलिए जब ये इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाते हैं तो वो एक्सरेज में विजिबल हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर अगर देखोगे तो आपको इस रीजन में बहुत सारे ऐसे नोडुलर स्ट्रक्चर देखने को मिल सकते हैं। अब इसमें इतना क्लियर नहीं होता एक्सरे में, लेकिन इससे पता चल जाता है कि चूंकि ये डार्क एरियाज में नहीं है और यहाँ पर भी एक्सरे लाइट कहीं ना कहीं रुक जा रहा है, तो इसके लिए प्रॉब्लम हो सकता है। मतलब ये मे बी इनका जो टीबी वाला बैक्टीरिया है वो एक्टिव है। फिर इसके बाद जो टेस्टिंग है उनमें फिर हम लोग सिम्टम, सिम्टम्स की बात करते हैं। सिम्टम्स में जैसे हम लोग ये पूछेंगे कि भाई फीवर तो नहीं आ रहा है, रात में पसीना होता है, स्वेटिंग आती है आपको, वेट लॉस आपको देखने को मिल रहा है, कफिंग या ब्लड आ रहा है कफ में, ऐसी चीज़ें अगर हम देखते हैं तो हम लोग उस केसेस में वापस से स्प्यूटम, मतलब कि आपको ये पता होना चाहिए कि एक नली होती है एक्चुअल में, उसको हम लोग मुंह के सहारे बिल्कुल अंदर ओसोफेगस में यहाँ पर पूरा अंदर तक लेके आते हैं और यहाँ से सैंपल कलेक्ट करते हैं। इसी को हम लोग बोलते हैं ब्रोंको एल्वियोलर लिवाज। अब इसको लैब में हम वापस से भेजते हैं स्टेनिंग कल्चर और पीसीआर के लिए। वहाँ से क्लियर कट बिल्कुल पता चल जाता है कि हमारे शरीर में टीबी वाले बैक्टीरियाज लंग्स में हमारे मौजूद हैं कि नहीं है। तो इस तरीके से हम टेस्टिंग करते हैं, पूरा प्रॉपर नॉलेज गेन करते हैं। लेकिन टेस्टिंग के बाद अगर आपका रिजल्ट सच में पॉजिटिव आ गया तो उसके लिए फिर ट्रीटमेंट चाहिए होगा हमें।
ट्रीटमेंट लेटेंट इन्फेक्शन के टाइम पर अगर अपने बहुत पॉजिटिव स्टेज में नहीं है, एक्टिव स्टेज में नहीं है, तो हम लोग कोई भी एक छोटा सा ड्रग दे देते हैं, सिंगल ड्रग आइसोनियाजिड दे सकते हैं उस टाइम पे और वो क्योर कर देता है। लेकिन अगर एक्टिव इन्फेक्शन है तो हम लोग को बहुत सारे ड्रग्स के कॉम्बिनेशन चलाने पड़ते हैं। ये फेमस चार ड्रग्स के कॉम्बिनेशन है जिनको हम लोग चलाते हैं, जिसका नाम है आइसोनियाजिड, रिफैम्पिन, इथैम्ब्यूटॉल और पायराजिनामाइड। ये चार मेडिसिन ऐसी हैं जो कि यूजुअली आपको याद होनी चाहिए मेरे हिसाब से तो, क्योंकि ये बहुत कॉमन है आज के टाइम पर। किसी को भी टीबी होता है तो उनको यही चार दवाइयाँ चलाई जाती हैं। ये कुछ हफ्तों तक इनका पूरा कोर्स होता है, जैसे कि छः मंथ्स या नौ मंथ्स तक का कोर्स है, और इनको हम लोग डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन में रखते हैं। तो पहले के ज़माने में आपको याद होगा कि एक हफ्ते से ज़्यादा खांसी टीबी हो सकता है, उसके लिए आप डॉट्स लें। तो डॉट्स विवेक ओबेरॉय प्रचार करते थे ना पहले, आपको याद होगा। तो वो डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है। बहुत सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं कि आपको रोज़ विजिट करना है, या फिर आपको पूरा आप ये एक टेबल दे दिया जाता है कि आपको दवा खा खा के टिक करनी है, कोई भी आपका जो डोज है वो स्किप नहीं होना चाहिए। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको ये लोग एग्जैक्टली टीबी के लिए इस्तेमाल करते हैं। जो एडल्ट्स होते हैं वो अगर रिएक्टिवेटेड टीबी जैसे सिचुएशन में है तो वो सबसे ज़्यादा इन्फेक्शियस होता है। क्यों? क्योंकि वो पर्सन टू पर्सन कैरी हो सकता है। तो इसीलिए उनको नेगेटिव प्रेशर रूम्स में रखते हैं या फिर उनको अलग से रखते हैं। जैसे कि हम लोग कोरोना के टाइम पर आइसोलेट हो जाते थे ना, समझ लो कुछ ऐसा ही यहाँ पर होगा। और वो जब तक इनका पूरा ये कोर्स कंप्लीट नहीं हो जाता, वो कैपेबल हैं दूसरों को भी ऐसी टीबी देने के लिए। अब देखो, ज़रूरी नहीं है कि एक बार अगर कोई टीबी के पेशेंट से आप मिल लेते हो तो आपको भी टीबी हो जाएगा, क्योंकि वही बात है कि इम्यून सिस्टम के ऊपर है। अगर आप स्ट्रांग हो और आपका इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट में लड़ाई कर लेता है तो वो अपने लेटेंट फेज में होगा, वो आपको तब तक एक्टिव फेज में नहीं आएगा। लेकिन फिर वही बात है कि अगर आगे चल के आप भी तो बुजुर्ग होगे, तो उन सब सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए यूजुअली ऐसा करना चाहिए कि हमें एन नाइन्टी फाइव मास्क लगा के उस पर्सन के पास जाना चाहिए, ऐसा एडल्ट जो कि रिएक्टिवेटेड टीबी के साथ है। अब यहाँ पर एन और 95 का मतलब क्या होता है आप लोगों को पता है क्या? एन का मतलब होता है नॉन ऑयल, मतलब कि हम ऐसे वर्क Environment में रह रहे हैं जहां पर ये कैरियर किसी ऑयल के ऊपर बैठ के हमारे पास नहीं आ रहा है, ठीक है, तो इसीलिए ये नॉन ऑयल वाला काम कर जाएगा। 95 का मतलब है कि ये 95% ऑफ 0.3 माइक्रोन्स के जो भी ऐसे पार्टिकल्स होंगे उनको ये फिल्टर कर देगा और इसकी एफिशिएंसी होगी 95%, ठीक है। तो एन नाइन्टी फाइव मास्क हमें लगा के चलना पड़ेगा। अब यहाँ पर हमने देखा कि एक्चुअल में क्या होता है कि अलग-अलग स्टेजेस आ जाते हैं। ये जो टीबी है ये इनके बैक्टीरियाज अपने आप में म्यूटेट करते हैं और एंटी रेसिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं इन ड्रग्स के खिलाफ। जो हमने अभी चार ड्रग बताया ना कि ये आइसोनियाजिड, रिफैम्पिन, इथैम्बुटॉल और पायराजिनामाइड, इसके अगेंस्ट में अब जैसे ये मेडिसिन हम ले रहे हैं फिर भी अब एक ऐसा स्टेज आ सकता है जब ये दवा काम करना बंद कर जाए। जब भी ये चार मेडिसिन्स के कॉम्बिनेशन अगर हमारे शरीर पर काम नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा फर्स्ट लाइन ड्रग है वो अब काम नहीं कर रहा है, हमें सेकेंड लाइन ऑफ ड्रग्स पर जाना पड़ेगा और ऐसे सिचुएशन को हम लोग मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट Tuberculosis या फिर MDR TB बोलते हैं। एक इससे भी वर्स्ट सिचुएशन आता है। वर्स्ट सिचुएशन तब आएगा जब ये यहाँ पर जो ये इसके बाद सेकेंड लाइन ऑफ ट्रीटमेंट हमने इस्तेमाल किया था, मान लो वो है एमिकासिन, सेप्रेमाइसिन या फिर काइनामाइसिन, कुछ भी यूज़ करते हैं हम लोग, तो अगर ये भी काम करना बंद कर जाए तो फिर आता है XDR TB, मतलब कि एक्सटेंसिव ड्रग रेसिस्टेंट टीबी। यहाँ पर हम लोग अब बहुत सारे कॉम्बिनेशंस लगाते हैं, मतलब दुनिया भर की दवाइयाँ खानी पड़ जाती हैं, फिर जाके कहीं ये ट्रीट होता है और बहुत केसेस में ट्रीट हो भी नहीं पाता है। हाल फिलहाल में एक नया मेडिसिन आया था फ्लोरोक्विनोलॉन्स, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए ये किससे रिलेटेड है, ये टीबी के ट्रीटमेंट से रिलेटेड है। इसके अलावा कुछ सेकेंड लाइन ड्रग्स में ओरल बैक्टीरियोस्टैटिक्स होते हैं और कुछ ऐसे हैं ड्रग्स जिनको अभी बहुत ज़्यादा एफिकेसी उनकी नहीं आई है, तो इनको तो याद करने का कोई मतलब नहीं है। फिलहाल आपको फर्स्ट लाइन ड्रग और सेकेंड लाइन ड्रग ये पता होना चाहिए इसमें। अमेरिका के एफडीए ने भी एक ऐसे ही XDR TB को क्योर करने के लिए एक ब्रेक थ्रू मेडिकेशन का अभी कॉम्बिनेशन दिया है, जिसमें हम लोग प्रीटोमैनिड, बेडाक्विलिन और लिनेजोलिड, इन तीनों को हम लोग यूज़ करते हैं और ऐसा बोला जाता है कि 90% ऑफ XDR TB cases में ये इफेक्टिव है। तो हम लोग मल्टीपल मेडिकेशंस के साथ XDR TB को ट्रीट कर तो सकते हैं, लेकिन इसमें चांसेस कम होते हैं कि ये सही हो जाए। अब देखो इसके बाद एक सिचुएशन, अब हमने मतलब मोटा मोटा पढ़ लिया, हमने एक बार रिवीजन भी कर लेते हैं। अच्छा, Tuberculosis क्या है, हमने देखा कि माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis ये बैक्टीरिया का नाम है। अगर ये लगभग लगभग 10 के नंबर में भी रहें तो भी हमारे को ये इन्फेक्ट कर सकता है। ये ग्रैन्युलोमा स्ट्रक्चर में हमारे लंग्स के अंदर में बनाते हैं। अब इतना डिटेल में आपको जाने की ज़रूरत नहीं, इसलिए मैंने ये सब आपको बताया नहीं है एक्चुअल में। ये ना फिर घोन कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, वही नोड्यूल्स की जो मैं बात कर रहा था आपको कि ये लंग्स में विजिबल होने लगते हैं, फिर इनके बाहर ना एक टफ शीट या सेल स्ट्रक्चर बन जाता है और यहाँ पर फिर ऐसे नोड्स के स्ट्रक्चर्स में दिखने लगते हैं। हमारा इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ करेगा एड्स या एजिंग की वजह से, और ऐसे कैविटीज़ अगर हमारे लंग्स में हैं तो ये ब्रोंकोन्यूमोनिया है, और अगर इसी से दूसरे सिस्टम्स में पहुंच गए वास्कुलर सिस्टम्स पर तो ये सिस्टमिक मिलियरी टीबी बन जाते हैं। इनके टेस्टिंग की बात की हमने पीपीडी और आईजीआरए और चेस्ट। यहाँ तक हमने ये डिस्कस किया कि अगर टीबी हो जाता है तो हम उसको ड्रग्स से कैसे ट्रीट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए वैक्सीन भी बनाई गई है। वैक्सीन 1921 में बनाया गया था दो फ्रेंचमैन एल्बर्ट कैलमिटी और कैमिली गुइरिन के द्वारा। इन्होंने क्या किया था कि माइकोबैक्टीरियन बोविस, मतलब कि केटल के अंदर टीबी हुआ था, उसके स्ट्रेन को इन्होंने मॉडिफाई किया और उससे इन्होंने इम्यून सिस्टम डेवलप करते हुए, उसको स्टिमुलेट करते हुए उन्होंने फिर ये वैक्सीन डेवलप की थी 1921 में, इसीलिए 100 साल अब पूरे हो चुके हैं इसको।
यहाँ पर अगर हम लोग वैक्सीनेशन की बात करते हैं तो इस पूरे 100 साल में केवल यही एक वैक्सीन है, बैसिलस कैलामिटी ग्यूरिन BCG। यही एकमात्र लाइसेंस्ड वैक्सीन अवेलेबल है जिस जो कि टीबी के प्रिवेंशन के लिए लगाया जाता है। पूरे दुनिया भर में लगभग लगभग 120 मिलियन डोज हर साल लगते हैं, मतलब बच्चों को लगते हैं एक्चुअल में। ये BCG जो है वो India में पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया 1948 में और ये नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम 1962 में स्टार्ट किया गया था, उसका एक पार्ट बन गया। तो तब से हर बच्चों को ये लगता है। अभी तक हमने बात की कि साइंटिफिकली हम लोग टीबी को कैसे समझ सकते हैं, लेकिन आज का डिस्कशन को हम एक स्टेप और फर्दर ले जाते हैं। हिस्टोरिकली अगर हम लोग देखें तो टीबी को लगभग लगभग अर्ली 3000 बीसी में ही डिटेक्ट कर लिया गया था, मतलब डॉक्यूमेंट कर सकते हैं हम लोग। और हिस्टोरिकली ऐसे बहुत सारे डिसीजेस हैं, लाइक आप स्मॉल पॉक्स बोल सकते हो, कॉलेरा, लेप्रसी, प्लेग। लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट के साथ साथ इन सब का क्योर या फिर इन सब पे कंट्रोल हमने कर लिया। लेकिन टीबी एक ऐसा चीज़ है या फिर ऐसा डिसीज़ है जिस पे अभी भी हम लोग काफ़ी पीछे हैं। WHO का ग्लोबल टीबी रिपोर्ट ये बताता है कि 10 मिलियन लोग अभी टीबी से संक्रमित हुए थे 2019 में, और इस 10 मिलियन में से 1.4 मिलियन लोगों की डेथ हो गई। साथ ही साथ अब आप ये भी समझो कि India में इस 10 मिलियन में से 27% केसेस India से बिलोंग करते हैं, तो अपने लिए वैसे भी ये डिस्कशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर हम लोग ज्योग्राफिकल फैक्टर्स की भी बात करें तो एक चौंका देने वाली बात ये सामने आती है कि इसकी जो एफिकेसी है वो यूके, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क जैसी जगहों पर ज़्यादा है, और जो इक्वेटर बेस्ड कंट्रीज हैं लाइक India, केनिया, मालावी, यहाँ पर इतनी एफिकेसी इसकी नहीं दिखती है। तो इसके पीछे कुछ लोग का कहना ये है कि इन्वायरमेंटल फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है इसके पीछे, क्योंकि माइकोबैक्टीरिया को पनपने के लिए या फिर जिंदा रहने के लिए या फिर काफ़ी देर तक सर्वाइवल या इन्फेक्ट करने के लिए जो एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है वो इस इक्वेटर बेस्ड कंट्रीज़ में मिल जाती हैं। इसीलिए वो टीबी के अगेंस्ट में ना एक प्रोटेक्टिव लेयर डेवलप कर लेते हैं, और साथ ही साथ जब ये हमारे शरीर के अंदर जाते हैं तो ये ज़्यादा तबाही मचाते हैं और हमारा इम्यून सिस्टम इनसे लड़ नहीं पाता है। ज्योग्राफिकली इस मैप में आप इन चीज़ों को ऑब्जर्व कर सकते हो। इसके बाद अगर हम लोग इंडियन इनिशिएटिव्स के बारे में बात करते हैं, क्योंकि 27% केसेस यहाँ पर दिख रहे हैं तो डेफिनेटली हमारा कोई गोल होगा। गोल कुछ ऐसा है कि 2025 एक टाइम पीरियड हमने सेट कर दिया है कि 2025 तक हम लोग को टीबी को एलिमिनेट करना है और इस टाइम पीरियड के बाद हम लोग इसको पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम में काउंट ही नहीं करेंगे। लेकिन ये इतना आसान नहीं है, इसके लिए हमें बहुत सारे डायग्नोस्टिक सेंटर्स डेवलप करने पड़ेंगे जो कि अच्छे एफिशिएंसी के साथ टीबी को डिटेक्ट कर सके और जल्दी डिटेक्ट कर सके। साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे नए वैक्सीन्स भी डेवलप करने की बात चल रही है। 14 नए वैक्सीन डेवलप किए गए हैं टीबी के लिए और इनके ऊपर क्लिनिकल ट्रायल्स चल रहे हैं। इसमें से दो वैक्सीन्स ICMR के फेज 3 में है। ICMR के द्वारा ये डेवलप किया जा रहा है और अपने फेज 3 में है, जिसका नाम VPM 1002 है और माइकोबैक्टीरियम इंडिकस प्राणी है। तो ये दो वैक्सीन है जो कि अपने थर्ड फेज क्लिनिकल ट्रायल्स में हैं, तो ये जल्दी ही शायद आ जाएं। अब यहाँ पर जो MIP की हम बात कर रहे थे, ये India का ही वैक्सीन है जो कि डेवलप और आइडेंटिफाई यहीं पर किया गया है और इसके रिजल्ट्स के लिए लोग बहुत तेज़ी से इंतज़ार कर रहे हैं।
इसके अलावा कुछ इनिशिएटिव्स हैं जैसे कि Nikshay ecosystem. Nikshay ecosystem national TB information system का एक पार्ट है। एक प्रकार का वन स्टॉप सोल्यूशन है जिसमें पेशेंट्स को जिनको टीबी होता है उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना और साथ ही साथ उनको मॉनिटर करना कि कितने लोग डोज ले रहे हैं, ये सारी परफॉर्मेंस को ये कैलकुलेट करता है। निक्षय पोषण योजना है, ये बेसिकली टीबी पेशेंट्स को न्यूट्रिशन के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट प्रदान करता है। टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन, ये 2019 सितंबर मंथ में इसको लॉन्च किया गया था। इसमें इस बात को, इस बात पे जोर दिया गया है कि हम लोग टीबी को एलिमिनेट करने के लिए बहुत ज़्यादा जागरूक हैं और इसे जल्द से जल्द हम हटाना चाहते हैं। सक्षम प्रोजेक्ट जो है वो Tata institute of social sciences का एक प्रोजेक्ट है जिसमें जो भी ऐसे टीबी पेशेंट्स होते हैं उनको साइको सोशल काउंसलिंग प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर अगर बीसीजी वैक्सीन की बात करें तो बीसीजी वैक्सीन के कुछ और भी प्रॉफिट्स हैं। वैसे तो प्राइमरी यूज़ तो चलो Tuberculosis को ट्रीट करने के लिए है ही, लेकिन ये दूसरे रेस्पिरेटरी और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अगेंस्ट भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं न्यू बॉर्न्स को। साथ ही साथ लेप्रसी और बुरुलीज अल्सर्स के लिए भी ये माइकोबैक्टीरियल डिसीज जो होते हैं इनको ये थोड़ा सा प्रोटेक्ट करता है। साथ ही साथ इम्यूनोथेरेपी एजेंट के तरीके से काम करता है कैंसर में। तो ये हो गई पूरी बात। अब यहाँ पर कुछ वे फॉरवर्ड्स में आप बातों को ध्यान में रख सकते हैं, जैसे कि हमें अगर कोविड नाइन्टीन जैसे जहाँ पर हमने डिस्कस किया कि अठारह महीने में सत्रह वैक्सीन बन गई और उसमें से सत्तानवे तो अभी और क्लिनिकल ट्रायल्स में हैं अपने, मतलब बहुत ज़्यादा और भी बन जाएंगे। उसके अगेंस्ट में यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, मतलब चौदह वैक्सीन और एक वैक्सीन जो कि सौ साल से चल रही है, बाकी चौदह वैक्सीन अपने क्लिनिकल ट्रायल में है। तो अगर कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में जो वैक्सीन डेवलप हुई, अगर उसी के जैसा सिमिलर पॉलिटिकल, फाइनेंशियल और फार्मास्यूटिकल सपोर्ट हमें मिलता है तो डेफिनेटली बीसीजी के साथ साथ हम लोग और भी बहुत सारे वैक्सीन्स को डेवलप कर सकेंगे। साथ ही साथ हमें अपने डायग्नोसिस सेंटर को और ज़्यादा एक्यूरेट करना है, उसको इम्प्रूव करना है, बिहेवियरल चेंजेस लेके आने हैं कि इसके लिए जो भी अगर टैबू कोई क्रिएट करता है Society में तो वो सारी चीज़ें ना डेवलप हों। इन सब के साथ हम लोग टीबी को जड़ से हरा सकते हैं, ये बात हम बिल्कुल गारंटीड कह सकते हैं और 2025 तक हम अपने गोल तक पहुंच जाएंगे। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही था। आशा करता हूं कि टीबी के बारे में जितनी जानकारी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी वो हमने डिस्कस कर ली है। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.